Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number ten. A tradesman marked his goods at such a price that after allowing a discount of 15%, he makes a profit of 20%. What is the marked price of an article whose cost price is rupees 170? मतलब सीपी यहाँ पर मिल गया हमें। ओके, कह रहा है कि एक tradesman है, मतलब ट्रेड करने वाला एक आदमी है, वो मार्क कर रहा है अपने गुड्स को, मतलब कि बेच रहा है अपने गुड्स को एक मार्किंग करके, मतलब कि वही गुड्स पर मार्क्ड प्राइस लगा दिया। इस तरीके से लगाता है, मार्क करता है इस तरीके से कि after allowing a discount of, मतलब जब वो 15% का यदि डिस्काउंट देता है, फिर भी 15% डिस्काउंट दिलाने के बाद भी ही makes a profit of 20%, फिर भी उसे प्रॉफिट होता है 20% का। तो कह रहा है कि what is the marked price, तब बताइए कि क्या होगा मार्क्ड प्राइस आर्टिकल का यदि उसका कॉस्ट प्राइस, आर्टिकल का जो कॉस्ट प्राइस है वो दे दिया है 170 रुपीज़। तो देखिए ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर आपको हमेशा इस तरह के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए एक डायग्राम बनाना चाहिए और वो डायग्राम है आपका ये। पहले सीपी बनाइए, पहले सीपी लिखिए, फिर उसके बाद से लिखिए एमपी, फिर लिखिए एसपी, ठीक है। और यहाँ पर क्या रिलेशन इन तीनों में है ध्यान दीजिएगा। यदि सीपी और एसपी में जो रिलेशन होगा वो हमेशा Profit ला, Profit परसेंट और Loss परसेंट निकालने के लिए होता है। मतलब कि प्रॉफिट यदि होता है या Loss होता है तो सीपी और एसपी का यूज करके हम फाइंड करते हैं। एमपी का कोई रोल नहीं होता Profit परसेंट और Loss परसेंट को कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। एकदम ये बैठा लीजिए दिमाग में। तो इस क्वेश्चन में एमपी की बात भी कर रहा है, तो जब एमपी की बात होगी तो यहाँ पर एकदम समझ जाइए कि सीपी और एसपी में हमेशा प्रॉफिट होगा, ठीक है, हमेशा यहाँ पर Loss कभी नहीं होगा, ठीक है, हमेशा Profit परसेंट की बात होगी। तो यहाँ पर दे ही दिया है कि Profit परसेंट कितना हो रहा है, 20%, तो यहाँ लिख लेंगे आप 20%, ठीक है, मतलब 15% डिस्काउंट देने के बाद भी। अब जो डिस्काउंट ये दिया जा रहा है वो किस पे दिया जा रहा है, मार्क्ड प्राइस पर, है ना। मार्क किया है पहले गुड्स को एक प्राइस पर, उसके बाद से अलाउ कर रहा है डिस्काउंट ना, तो इसका मतलब कि मार्क्ड प्राइस पर जो डिस्काउंट दिया जा रहा है यहाँ पर वो है आपका 15%, यहाँ पे है 15%। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रख दीजिएगा कि जब भी डिस्काउंट की बात होगी, जब भी ये जो यहाँ पर है डिस्काउंट की बात होगी, वो हमेशा एमपी और एसपी के बीच होगा, एकदम ध्यान में रख लीजिए ये। मतलब कि हमेशा डिस्काउंट परसेंट किसमें होगा, एमपी में से जब 15% माइनस करेंगे तभी एसपी आएगा, इसके बीच में ही होता है, ठीक है। तो यही डायग्राम आपको इसमें करके नोट कर लेना है। उसके बाद से क्या बोल रहा है देखिए, पूछा आपको क्या है, what is the mark price, तो ये एमपी पूछा हुआ है कि ये क्या होगा, हुज कॉस्ट प्राइस इज 170, तो कॉस्ट प्राइस दे दिया है यहाँ पर 170 रुपीज, तो ये कॉस्ट प्राइस दे दिया है। तो ये बताइए कॉस्ट प्राइस पता है, Profit परसेंट पता है, तो एसपी तो निकाल ही सकते हैं ना। तो पहले एसपी निकालेंगे, उसके बाद से आप एमपी निकालेंगे। ओके, चलिए सॉल्व करते हैं। तो पहले जो दिया है उसको लिख लेते हैं, गिवन।
गिवन that दिया है हमारा CP, CP of the article कितना दिया है 170, ओके, और Profit परसेंट दे दिया इसका, Profit परसेंट इसका टू दे दिया है यहाँ पर 20%। अब ये बताइए सीपी पता है और Profit परसेंट पता है तो आप निकाल सकते हैं एसपी। सो यहाँ पर निकाल लीजिए पहले एसपी, तो एसपी बराबर क्या होगा, फार्मूला होता है CP multiplied by 100 plus Profit percent upon 100, यही होता है। यहाँ पर सीपी की वैल्यू क्या है, यहाँ पर है 170, तो लिख लेंगे यहाँ पर 170 मल्टीप्लाइड बाई 100 प्लस Profit परसेंट, तो 100 प्लस Profit परसेंट कितना हो रहा है 20% अपान 100। सॉल्व कर लेते हैं तो ये मिलेगा हमें 170 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा 120 अपान 100, जीरो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ पर और ये जीरो इसे कैंसिल हो गया, तो 12 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, 12 सेवन जा एटी फोर होता है तो 4 हो गया, 8 कैरी ओवर एंड 12 वन जा 12, 12 एंड 8 20 हो गया, तो ये हो जाएगा 204 रुपीज़। तो आपका निकल गया एसपी, सेलिंग प्राइस, ठीक है, सेलिंग प्राइस है ये, मतलब यहाँ पर आप लिख सकते हैं 204 रुपीज़, ये आपका हो गया सेलिंग प्राइस। अब निकालेंगे एमपी, क्यों? क्योंकि यहाँ पर डिस्काउंट परसेंट आपको पता है 15%, तो एमपी निकाल सकते हैं क्योंकि एमपी और एसपी और डिस्काउंट परसेंट में एक रिलेशन होता है और उस रिलेशन से हम क्या करेंगे, एमपी निकालेंगे क्योंकि हमें एसपी मिल चुका है यहाँ पर। तो यहाँ पर एसपी मिल गया हमें 204, तो it implies लिख लेंगे एक बार कि एसपी इक्वल टू मिल गया 204 रुपीज़, और एसपी दिया हुआ है और डिस्काउंट परसेंट दिया हुआ है, तो यहाँ पे वो भी लिख लेंगे discount percent, discount percent given है 15%। तो यदि आपको एसपी पता है और डिस्काउंट परसेंट पता है तो आप निकाल सकते हैं एमपी। तो एमपी निकालने का फॉर्मूला होता है एसपी मल्टीप्लाइड बाई 100 अपान 100 में से माइनस करेंगे, अ, discount percent, discount percent, okay. तो ये फॉर्मूला लगाएंगे तो एसपी क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर एसपी आपको मिल गया है, अ, 204, तो लिख लेंगे यहाँ पर 204 मल्टीप्लाइड बाई 100 अपान यहाँ पे हो जाएगा माइनस में डिस्काउंट, तो 100 माइनस डिस्काउंट कितना है 15%, अब यहाँ सॉल्व कर लेते हैं तो मिलेगा आपको two hundred four multiplied by hundred upon ये हो जाएगा एट्टी फाइव। अब यहाँ पर फाइव से कैंसिल कैंसिल आउट कर लेते हैं तो मिलेगा फाइव से तो फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा ट्वेंटी, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, सेवनटीन में जा सेवनटीन, सेवनटीन से कटेगा तो मिलेगा आपको सेवनटीन वन जा सेवनटीन और सेवनटीन टू जा थर्टी फोर। ओके, अब ये हो गया इतना, तो ट्वेल्व टू जा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा और एक जीरो बचेगा, तो टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ आपका क्या आ जाएगा, इतना आ जाएगा एम पी मार्क्ड प्राइस। और यही पूछा है आपका, तो हेंस लिख सकते हैं आप, hence M P of the article is equal to two hundred forty rupees. तो होप कि समझ में आ गया होगा। तो यदि आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे आप जब तक कि क्लास ट्वेल्थ तक पास नहीं कर लेते हैं। ओके, और हो सकता है कि मैं बीएससी तक भी आपके साथ रहूं। ओके, और यदि आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो फिर तो शेयर करिए दोस्तों को और कमेंट करिए जितना हो सके। Okay, thank you so much, bye.